जब हम पारे वाले थर्मामीटर के बारे में चर्चा कर रहे थे, वहाँ पर मैंने एक शब्द इस्तेमाल किया था, ऊष्मीय प्रसार। मैंने कहा था कि पारे में ऊष्मीय प्रसार हो जाता है। तो बच्चों देखते हैं ये ऊष्मीय प्रसार है क्या। किसी भी द्रव को जब हम ऊष्मा देते हैं, यानी कि जब हम उसे गर्म करते हैं, तो उन द्रव में प्रसार हो जाता है। चाहे वो द्रव ठोस के रूप में हो, चाहे वो द्रव के रूप में हो, चाहे वो गैस के रूप में हो। हम जानते हैं बच्चों, पदार्थ की तीनों अवस्थाएँ होती हैं और तीनों अवस्थाओं में ही प्रसार होता है। ये प्रसार तीनों अवस्थाओं में अलग-अलग तरीके से हो सकता है, लेकिन ये तो तय है कि तीनों ही अवस्थाओं में ऊष्मा के कारण प्रसार होता ही है और इसी प्रसार को हम ऊष्मीय प्रसार के नाम से जानते हैं। तो चलिए हम ठोस में ऊष्मीय प्रसार के बारे में चर्चा करते हैं। बच्चों, ठोस में ऊष्मीय प्रसार तीन तरह से हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि ठोस किस शेप का है। एक्चुअली ये ठोस तीन तरीके से हो सकते हैं। या तो ठोस केवल एक ही विमा में फैले हो, जैसे कि एक तार के रूप में हो, तो जब इसे हम गर्म करेंगे तो इसमें प्रसार केवल इसकी लंबाई में होगा, क्योंकि ये तार किस रूप में है, एक रेखा के रूप में है, तो प्रसार केवल इसकी लंबाई में होगा। तो इस प्रकार जब किसी भी ठोस की एक ही विमा में परिवर्तन हो, यानी कि ठोस केवल एक ही विमा के आकार का हो, तो उसे हम कहते हैं रेखीय प्रसार। और जब यह ठोस एक द्विविमीय आकृति में हो, यानी कि एक चादर के रूप में हो, एक समतल के रूप में हो, तब इसमें दो विमाएँ होंगी और जब इसे ऊष्मा दी जाएगी तो इसमें प्रसार इसकी दोनों विमाओं में होगा और इस प्रकार के प्रसार को हम कहते हैं क्षेत्रीय प्रसार, और इंग्लिश में इसे हम एरियल एक्सपेंशन या फिर सरफेशियल एक्सपेंशन के नाम से भी जानते हैं। और यदि ठोस अब एक आयतन के रूप में हो, यानी कि त्रिविमीय आकृति में हो, तो इसमें इसकी तीनों विमाओं में ही प्रसार होगा, परिवर्तन होगा और इस प्रकार के प्रसार को हम कहते हैं आयतन प्रसार, यानी कि वॉल्यूम एक्सपेंशन। अब तीन तरह से प्रसार हो रहा है ठोस में, इसके अलग-अलग आकृति के कारण, तो इसमें तीन प्रकार के प्रसार गुणांक भी होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं रेखीय प्रसार गुणांक। इसे हम डिनोट करते हैं अल्फा से, और अल्फा बराबर यानी कि रेखीय प्रसार गुणांक। एक्चुअली रेखीय प्रसार गुणांक को हम इंग्लिश में कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। इसका सूत्र होता है लंबाई में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक लंबाई इंटू ताप में वृद्धि। बच्चों, यहाँ पर प्रसार हो रहा है, इसलिए हमने यहाँ पर सूत्र में लिखा लंबाई में वृद्धि और नीचे भी हमने लिखा है ताप में वृद्धि। लेकिन इस फॉर्मूले को हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। जब हम किसी वस्तु से ताप लेते हैं, एक्चुअली ताप नहीं लेते, हम ऊष्मा लेते हैं, जिसके कारण उसमें ताप में कमी आती है। तो जब ताप में कमी आएगी तो उसमें प्रसार के बदले संकुचन भी होता है, संपीड़न भी होता है। जब हम ताप दे रहे हैं बच्चों, यहाँ पर जो हमने फॉर्मूला लिखा है उसमें हमने लंबाई में वृद्धि, ताप में वृद्धि लिखा है, क्योंकि यदि ताप में वृद्धि करेंगे तो प्रसार होगा और उसके कारण उसकी लंबाई में वृद्धि होगी। लेकिन इसकी रिवर्स प्रक्रिया भी है। यदि हम ताप में कमी करेंगे, यानी वस्तु से ऊष्मा लेते जाएँगे, उस कंडीशन में इसकी लंबाई में कमी आएगी। तो इस फॉर्मूले को उस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो जनरल फॉर्मूला यदि हम लिखें तो प्रसार गुणांक बराबर होता है लंबाई में परिवर्तन अपॉन प्रारंभिक लंबाई इंटू ताप में परिवर्तन। बच्चों, मैं आपको सूत्र को हमेशा अलग-अलग तरीके से बताने का प्रयास इसलिए करती हूँ क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जनरली, अ, चेंज करके पूछे जाते हैं, तो हमको जो जिस टाइप से फॉर्मूले को देखने की आदत है हम उसी के आदी हो चुके होते हैं और उस फॉर्मूले को कैसे अप्लाई करना है उस न्यूमेरिकल क्वेश्चन में, वहां पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर वृद्धि के जगह शब्द इस्तेमाल किए परिवर्तन, ताकि आप वृद्धि के लिए भी इसको इस्तेमाल कर सकें और कमी के लिए भी इसको इस्तेमाल कर सकें। तो इस प्रकार हम देखें कि यदि किसी भी तार की लंबाई हम L लेते हैं और उसे डेल्टा टी ताप दे रहे हैं, मतलब उसके ताप में डेल्टा टी वृद्धि कर रहे हैं, और मान लीजिए उसकी लंबाई में वृद्धि डेल्टा एल है, तो अल्फा बराबर हो जाएगा delta L upon L into delta T. और इस प्रकार हम देखें कि इस सूत्र में यदि हम L बराबर 1 लिखें और डेल्टा टी बराबर भी 1 लिखें, इसका मतलब क्या हुआ कि हमने जो तार लिया था वो इकाई लंबाई का लिया था और उसके ताप में हमने इकाई वृद्धि की। मान लीजिए 4 डिग्री सेल्सियस ताप था तो उसको बढ़ाकर हमने 5 डिग्री सेल्सियस कर दिया, तो उसकी वृद्धि कितनी हुई, इकाई। तो इस प्रकार यदि किसी इकाई लंबाई के तार में इकाई ताप में वृद्धि की जाए तो उसकी जो लंबाई में वृद्धि होती है वो रेखीय प्रसार गुणांक के आंकिक मान के बराबर होती है। तो इस प्रकार बच्चों हम रेखीय प्रसार गुणांक को परिभाषित भी कर सकते हैं।
बच्चों, वैसे भी किसी भी फॉर्मूले के आधार पर हमको परिभाषा देनी हो तो हमको याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। उसी फॉर्मूले पर ही कुछ हम इस प्रकार अरेंजमेंट करते हैं कि उसके आधार पर ही हम उस क्वांटिटी को परिभाषित कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने L बराबर भी वन ले लिया, डेल्टा टी बराबर भी वन ले लिया। अब जो राशि बची यानी अल्फा बराबर बचा कितना, डेल्टा एल, तो उसी के आधार पर हमने अल्फा को परिभाषित कर दिया। तो ऐसे ही अब आगे भी जो प्रसार गुणांक हम देखने वाले हैं उसको भी परिभाषित कर सकते हैं। तो याद करने का बर्डन कभी भी अपने दिमाग में नहीं रखना है, जो फॉर्मूला दिख रहा है उसी के आधार पर ही हमको परिभाषा बनानी होती है। अब यहाँ पर हम देखिए मात्रक क्या होगा, तो लंबाई में वृद्धि है, मान लीजिए लंबाई हमने मीटर में ली थी, उसमें वृद्धि भी मीटर में होगी, तो इन दोनों राशियों का मात्रक एक ही है। और मान लीजिए ताप को आप डिग्री सेल्सियस पे नाप रहे हैं तो अल्फा का मात्रक हो जाएगा प्रति डिग्री सेल्सियस, और यदि आप केल्विन में मापन कर रहे हैं ताप का तो ये हो जाएगा प्रति केल्विन। तो इस प्रकार हम प्रसार गुणांक का मात्रक भी निकाल सकते हैं। अब इसका विमीय सूत्र देखते हैं। बच्चों, विमीय सूत्र को हम जनरली तीन टर्म्स में लिखते हैं, एम, एल और टी। एम मतलब होता है मास के लिए यानी कि द्रव्यमान के लिए, एल मतलब लेंथ यानी लंबाई के लिए हम लिखते हैं, टी मतलब टाइम यानी कि समय के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पर इसके अलावा यदि ताप का जिक्र हो तो ये तीनों राशियां वहां पर काम नहीं आती। ताप और करंट दो राशियों को बताने के लिए हम अलग प्रकार के विमीय सूत्र का इस्तेमाल करते हैं। ताप के लिए हम थीटा लिखते हैं या फिर केल्विन के लिए हम के भी लिख सकते हैं। और वैसे ही आप देखेंगे बच्चों, जब करंट की बात आती है तो वहां पर एम एल टी का इस्तेमाल ना होता, वहां पर एक और राशि आती है एम्पियर, जो मात्रक होता है एसआई मात्रक करंट का, उसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो कभी ऐसी वाली राशि भी आई तो हम उसको डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम ताप पर फोकस करते हैं और ताप का मात्रक होता है केल्विन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे M zero L zero T zero और उसके साथ साथ हम एक नई राशि यहाँ पर इंक्लूड करेंगे, वो है के। वो केल्विन को स्टैंड करता है और यहाँ पर के माइनस वन लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर प्रति केल्विन होता है। तो इस प्रकार हम रेखीय प्रसार गुणांक का विमीय सूत्र भी लिख सकते हैं। अब ये जो फॉर्मूला हमने रेखीय प्रसार गुणांक का देखा है बच्चों, चलो इस पर आधारित हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
तांबे के तार को 500 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर उसकी लंबाई में एक परसेंट की वृद्धि होती है। तांबे के रेखीय प्रसार गुणांक की गणना कीजिए।
प्रश्न में दिया गया है डेल्टा टी बराबर 500 डिग्री सेल्सियस, उसकी लंबाई में वृद्धि एक परसेंट दी गई है, इसलिए हम लिखेंगे delta L upon L equal to one percent यानी कि वन अपॉन हंड्रेड। और अब यहाँ पर हम सूत्र लिखेंगे अल्फा बराबर delta L upon L into delta T, और यहाँ से डेल्टा एल बराबर हो जाएगा वन, और यहाँ से हम देखें डेल्टा एल अपॉन एल को हम लिख सकते हैं वन अपॉन हंड्रेड, और डेल्टा टी का मान फाइव हंड्रेड था। इस प्रकार हम देखें तो ten upon five into ten to the power minus five होगा equal to two into ten to the power minus five प्रति डिग्री सेल्सियस, और यही मान है रेखीय प्रसार गुणांक का।
ये जो रेखीय प्रसार गुणांक है ये पर्टिकुलर ठोस के लिए एक निश्चित राशि होती है, ये उसकी पहचान होती है। तो चलिए बच्चों एक सारणी देखते हैं जिसमें हम अलग-अलग ठोस देखेंगे और उसका रेखीय प्रसार गुणांक का मान देखेंगे।
अब इस सारणी में कुछ पदार्थ के रेखीय प्रसार गुणांक दिए गए हैं। हम देखते हैं ये पदार्थ कौन-कौन से हैं। यहाँ पर उनका रेखीय प्रसार गुणांक ten to the power minus five प्रति केल्विन के गुणज के रूप में दिया गया है। रेखीय प्रसार गुणांक को हम प्रति केल्विन में नापते हैं और यहाँ जो भी मान हम इस सारणी में लिखेंगे वो ten to the power minus five के गुणज के रूप में लिखा गया है। तो सबसे पहले देखते हैं लोहा, इसका रेखीय प्रसार गुणांक होता है 1.2 point two into ten to the power minus five. अगर हम केवल 1.2 लिखते हैं इसका मतलब वो क्लियर है कि वो ten to the power minus five के गुणज के रूप में ही लिखा गया है, क्योंकि हमने सारणी में ऊपर हेडिंग में लिख दिया है कि ten to the power minus five के गुणज के रूप में है। सोना 1.4, तांबा 1.7, पीतल 1.8, चांदी 1.9 और एल्यूमिनियम 2.5।
तो इस सारणी में हमने देखा जो इनवार है, एक्चुअली इनवार एक मिश्र धातु है बच्चों, और ये इनवार का रेखीय प्रसार गुणांक सबसे कम है। इसलिए यदि हमको कुछ ऐसा डिवाइस बनाना हो जिससे, जिसमें ताप का प्रभाव पड़ने से वो डिवाइस गलत पाठ्यांक दे सकता है या फिर उसमें त्रुटि आ सकती है, तो उस डिवाइस में हम इस इनवार का इस्तेमाल करते हैं ताकि उसमें कोई भी त्रुटि ना आए। जैसे कि बच्चों पेंडुलम वाली घड़ी की हम बात करें, हम जानते हैं बच्चों वो पेंडुलम वाली घड़ी जो होती है वो हर सेकंड में इधर से उधर डोलती है और उसके आधार पर ही वो घड़ी का कांटा आगे बढ़ता है। अब यदि उस, अ, पेंडुलम में ऊष्मीय प्रसार हो जाए, ये ऊष्मीय प्रसार कैसे होगा बच्चों?
हम जानते हैं कि मौसम के साथ-साथ तापमान में परिवर्तन होता है। ठंडी के दिन में ताप कम रहता है और गर्मी के दिन में ताप अधिक रहता है। इसका मतलब ठंड के दिन में वो पेंडुलम छोटा हो जाएगा और जबकि गर्मी के दिनों में पेंडुलम का आकार बड़ा हो जाएगा, उसकी लंबाई बढ़ जाएगी। अब ये जो पेंडुलम ऑसिलेशन कर रहा है, दोलन कर रहा है, इस पेंडुलम का दोलन काल इसकी लंबाई पर निर्भर करता है। दोलन काल और लंबाई का संबंध समानुपाती का होता है और इस प्रकार हम देखें तो लंबाई अधिक होगी तो दोलन काल भी बढ़ जाएगा, मतलब वो धीरे से गति करेगा, यानी उसको एक बार दोलन करने में ज्यादा समय लगेगा। दोलन का मतलब होता है बच्चों सेंटर से लेफ्ट पे जाए, वापस आए, फिर राइट पे जाए, फिर वापस आए, उसे हम कहते हैं एक दोलन। तो उसे एक दोलन करने में जो लगने वाला समय है वो बढ़ जाएगा और दोलन काल बढ़ जाएगा तो घड़ी की जो स्पीड होगी वो स्लो हो जाएगी, मतलब गर्मी के दिनों में घड़ी स्लो चलेगी, जबकि ठंड में हम देखें तो उसकी लंबाई कम हो जाएगी, दोलन काल घट जाएगा। इसका मतलब पेंडुलम बहुत ही फास्ट दोलन करेगा, उस कंडीशन में घड़ी तेज चलेगी। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, उस घड़ी में त्रुटि आ गई। ठंडी के दिनों में वो जल्दी जल्दी मान बताएगा और गर्मी के दिनों में स्लो चलेगी तो टाइम भी धीमे हो जाएगा। तो इस प्रकार उस त्रुटि को हटाने के लिए हम पेंडुलम को इनवार धातु से बनाते हैं ताकि उसमें प्रसार ना हो। अब देख रहे हो कि रेखीय एक्सपेंशन का मान यहाँ पर बहुत ही कम है, तो प्रसार भी होगा तो बहुत थोड़ा होगा जो कि नेग्लिजिबल होगा और उसको हम लोग कैलकुलेट नहीं करेंगे और उससे दोनल, दोलन काल पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस प्रकार की कोई भी ऐसी डिवाइस जो कि ताप से प्रभावित होकर त्रुटि दे सकती है, तो उस समय पे हम इनवार धातु का इस्तेमाल करते हैं। और इसी रेखीय प्रसार गुणांक के आधार पर ही हम किसी भी पदार्थ में कितना एक्सपेंशन हो जाएगा वो भी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसको कैलकुलेट करने का भी हमारे पास एक फॉर्मूला है। बच्चों यहाँ पर भी मैं आपको एक नए फॉर्मूले के बारे में बता रही हूँ। कॉन्सेप्ट वही है कि जब आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन मिले तो आप इस टाइप के फॉर्मूले को डायरेक्ट उस न्यूमेरिकल क्वेश्चन में अप्लाई कर सकें। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो, अ, टेम्परेचर के साथ-साथ किसी भी पदार्थ की लंबाई में वृद्धि हुई है उसका रेखीय प्रसार गुणांक के साथ क्या संबंध है, और इस संबंध को हम इस सूत्र से दर्शाते हैं L equal to L zero bracket के अंदर one plus alpha delta T. यहाँ पे जो एल जीरो है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर उस वस्तु की पदार्थ की लंबाई को प्रदर्शित करता है। अल्फा रेखीय प्रसार गुणांक है, डेल्टा टी ताप में वृद्धि है और इसी ताप में उसकी लंबाई को हम L से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मतलब आपने यदि इतना ताप दिया तो उसकी लंबाई में वृद्धि अगर L से प्रदर्शित की जाती है तो उसको इस फॉर्मूले के आधार पर कैलकुलेट किया जा सकता है। अब हम अगला देखते हैं क्षेत्रीय प्रसार गुणांक। क्षेत्रीय प्रसार गुणांक को बच्चों हम बीटा से प्रदर्शित करते हैं। सूत्र इसका है क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बराबर क्षेत्रफल में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक क्षेत्रफल इंटू ताप में वृद्धि। यहाँ पर भी वृद्धि शब्द के स्थान पर आप परिवर्तन शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि अगर ताप में वृद्धि होगी तो क्षेत्रफल में भी वृद्धि होगी, लेकिन जब ताप में कमी होगी तो क्षेत्रफल में भी कमी हो जाती है। इसलिए वृद्धि और कमी के स्थान पर आप केवल परिवर्तन शब्द का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये तब लागू होता है जब कोई भी पदार्थ, यानी कि यहाँ पर हम ठोस की बात कर रहे हैं, ये ठोस एक क्षेत्रफल के रूप में हो, एक समतल के रूप में हो, यहाँ पर उसकी दो विमाएं होंगी। मान लीजिए ये पदार्थ अब तार के रूप में ना होकर एक चादर के रूप में है, तो इसकी लंबाई भी होगी और चौड़ाई भी होगी, और इस प्रकार इसकी दो विमाएं होंगी। और उस समय जो प्रसार होगा ये उसके पूरे क्षेत्रफल में होगा, और उस समय हम क्षेत्रीय प्रसार गुणांक की गणना करते हैं। अब क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का मात्रक क्या होगा? वही जो रेखीय प्रसार गुणांक का है, क्योंकि यदि इस फॉर्मूले में आप देखें तो क्षेत्रफल का मात्रक आप ऊपर भी लिखेंगे और नीचे भी लिखेंगे, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, बचेगा क्या? ताप का मात्रक। और ताप को या तो आप डिग्री सेल्सियस में नापेंगे या तो फिर केल्विन में नापेंगे, और इसीलिए क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का भी मात्रक होगा प्रति डिग्री सेल्सियस या प्रति केल्विन। और इसका विमीय सूत्र भी वही होगा M zero L zero T zero K minus one. अब क्षेत्रीय प्रसार गुणांक को परिभाषित कैसे करेंगे? इसको भी इसके सूत्र के आधार पर ही परिभाषित करते हैं। मान लीजिए ए बराबर वन हो और डेल्टा टी बराबर भी वन हो, तब बीटा बराबर हो जाएगा डेल्टा ए, यानी कि क्षेत्रफल में वृद्धि के बराबर होगा। तो हम इस प्रकार कह सकते हैं कि इकाई क्षेत्रफल वाले ठोस के ताप में यदि इकाई वृद्धि कर दी जाए तो उसके क्षेत्रफल में वृद्धि ही उसके क्षेत्रीय प्रसार गुणांक के बराबर होगी। तो देखा आपने, हमें परिभाषा याद करने की आवश्यकता नहीं है, केवल सूत्र के आधार पर ही हम इस क्वांटिटी को परिभाषित कर सकते हैं। और जैसे हमने रेखीय प्रसार गुणांक और लंबाई में वृद्धि के बीच में संबंध स्थापित किया था, वैसे यहाँ पर भी हम क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और क्षेत्रफल में वृद्धि के बीच में भी संबंध स्थापित कर सकते हैं। और ये संबंध होता है A बराबर ए जीरो ब्रैकेट के अंदर one plus beta into delta T, जहां ए जीरो ये जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्षेत्रफल को बताता है, और डेल्टा टी ताप हम दे रहे हैं, उसमें जो क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है, मतलब क्षेत्रफल उस समय जो हुआ है उसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं। तो डेल्टा टी ताप देने पर फाइनली जो वस्तु का क्षेत्रफल होगा उसे हम इस फॉर्मूले से ज्ञात कर सकते हैं और बीटा यहाँ पर क्षेत्रीय प्रसार गुणांक है। अब अगले प्रकार का प्रसार गुणांक है आयतन प्रसार गुणांक। जब वस्तु एक आयतन के रूप में हो, यानी कि त्रिविमा में हो, इसकी तीन विमाएं होंगी। जैसे कि हमने पहले लिया था, एक तार के रूप में था, फिर एक चादर के रूप में था, अब एक आयतन के रूप में है। मान लीजिए ये एक घन, ये घनाभ के रूप में है, एक बेलन के रूप में है, तो इसकी तीनों विमाएं होंगी, जैसे कि लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, मतलब इसका क्षेत्रफल भी होगा और इसकी लंबाई भी होगी। उस कंडीशन में जब इसे ऊष्मा दी जाएगी, इसके ताप में वृद्धि की जाएगी, तो इसके पूरे आयतन में प्रसार होगा और उस समय हम आयतन प्रसार गुणांक ज्ञात करेंगे और आयतन प्रसार गुणांक को हम डिनोट करते हैं गामा से, और सूत्र इसका भी वही होगा जैसे कि हमने रेखीय प्रसार गुणांक और क्षेत्रीय प्रसार गुणांक के लिए निकाला था। आयतन में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक आयतन इनटू ताप में वृद्धि। और फिर से एक बार कह रही हूँ, वृद्धि के स्थान पर परिवर्तन शब्द का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि वृद्धि भी हो सकती है और कमी भी हो सकती है। और यहाँ से हम इसका मात्रक देखें तो यहाँ पर भी आयतन और आयतन का मात्रक को न्यूमरेटर न्यूमरेटर में सेम ही होगा, तो कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा क्या, ताप का मात्रक। यानी यहाँ पर भी आयतन प्रसार गुणांक का मात्रक होगा प्रति डिग्री सेल्सियस या प्रति केल्विन, और इसका विमीय सूत्र भी होगा M zero L zero T zero K minus one. अब इसको परिभाषित करते हैं। फिर यहाँ पर हम V बराबर वन लेते हैं, डेल्टा T बराबर भी वन लेते हैं, और इसके आधार पर किसी इकाई आयतन के ठोस में यदि इकाई ताप में वृद्धि की जाए तो उसके आयतन में वृद्धि उसके आयतन प्रसार गुणांक के बराबर होगी। तो बच्चों इस प्रकार हमने आयतन प्रसार गुणांक को भी परिभाषित कर दिया। अब देखते हैं आयतन प्रसार गुणांक और फाइनली जो आयतन में वृद्धि हो रही है इसमें क्या संबंध है। इसमें भी उसी प्रकार ही संबंध स्थापित करेंगे जैसे हम रेखीय प्रसार गुणांक और क्षेत्रीय प्रसार गुणांक में किए थे। ये संबंध होता है V equal to V zero bracket के अंदर one plus gamma delta T, जहां पर गामा आयतन प्रसार गुणांक है, डेल्टा T ये ताप में वृद्धि है और V zero zero degree Celsius पर ठोस का आयतन है और V delta T ताप में वृद्धि करने पर उस ठोस का अंतिम आयतन होता है। और इस प्रकार किसी भी ठोस में डेल्टा टी वृद्धि करने के बाद उसका फाइनल आयतन कितना हो जाएगा उसको हम इस सूत्र की सहायता से कैलकुलेट कर सकते हैं।
ये आयतन प्रसार गुणांक का ताप के साथ जो संबंध है, इसको समझने के लिए हम तांबे में जो आयतन प्रसार हो रहा है उसको ताप के साथ-साथ एक ग्राफ के जरिए रिप्रेजेंट करते हैं। बच्चों, ये ग्राफ कुछ इस प्रकार का दिख रहा है। हमने एक्स अक्ष में ताप लिया है और वाई अक्ष में आयतन प्रसार गुणांक लिया है। हम इस ग्राफ से देख सकते हैं कि कम ताप में ये आयतन प्रसार गुणांक ताप के समानुपाती है, मतलब ताप बढ़ाने पर आयतन प्रसार गुणांक बढ़ रहा है, यानी कि इस तांबे के आयतन में प्रसार हो रहा है और वो भी लीनियर। हम देख सकते हैं इस, अ, पोर्शन में कि ये लीनियर प्रसार हो रहा है। लेकिन जब ताप बहुत अधिक हो जाता है उस कंडीशन में आयतन प्रसार गुणांक का मान लगभग नियत हो जा रहा है। इसका मतलब उसके आयतन में जो प्रसार है वो नियत हो जा रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये जो ताप का प्रभाव है वो कम ताप में आयतन पर अधिक पड़ता है, यानी कि प्रसार अधिक होता है। लेकिन जब बहुत अधिक ताप होता है तो ये प्रसार लगभग नियत ही हो जाता है। तो इस प्रकार हम ग्राफ की सहायता से भी आयतन प्रसार गुणांक का ताप के साथ संबंध को स्टडी कर सकते हैं। अभी हमने रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन प्रसार गुणांक के बारे में चर्चा की और ये तीनों ही गुणांक किसी भी ठोस के अलग-अलग आकार के कारण थे, लेकिन इन तीनों में भी संबंध है। आइए देखते हैं इनमें क्या संबंध है। तो सबसे पहले हम रेखीय प्रसार गुणांक और क्षेत्रीय प्रसार गुणांक पर संबंध स्थापित करते हैं। बच्चों, रेखीय प्रसार गुणांक का हमने सूत्र देखा, इसे हम अल्फा से नोट करते हैं और अल्फा बराबर होता है लंबाई में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक लंबाई इंटू ताप में वृद्धि। मान लीजिए कि एक, अ, ठोस है जो कि लंबाई के रूप में हो, यानी एक तार के रूप में हो, उसकी प्रारंभिक लंबाई हम एल लेते हैं और उसकी लंबाई में वृद्धि को हम डेल्टा एल लेते हैं। यदि हमने उसे डेल्टा टी ताप में वृद्धि की है तो, तो उस कंडीशन में अल्फा बराबर हो जाता है delta L upon L into delta T. इसे हम समीकरण एक लिख देते हैं। अब मान लीजिए इसी पदार्थ को हमने एक समतल के रूप में ले लिया, एक चादर के रूप में लिया। मान लीजिए इसका हमने एक वर्ग बना लिया, स्क्वायर। ये वर्ग भी वही एल लंबाई का है, इसकी चौड़ाई भी एल है और लंबाई भी एल। क्योंकि वर्ग है तो लंबाई और चौड़ाई इसके समान होंगे। अब वही हम डेल्टा टी ताप दे रहे हैं, मतलब ताप में वृद्धि कर रहे हैं, तो इसके दोनों विमा में वृद्धि होगी, लंबाई में भी वृद्धि होगी और चौड़ाई में भी वृद्धि होगी। यानी अब इस चादर के दोनों विमा में वृद्धि हम ले रहे हैं डेल्टा एल।
इस कंडीशन में हम देखें, इस चादर का प्रारंभिक क्षेत्रफल यदि A है तो A बराबर क्या होगा, L इंटू एल, क्योंकि L इसकी प्रारंभिक लंबाई है तो हम लिखेंगे L square. लेकिन जब इसे के ताप में डेल्टा टी वृद्धि की गई है तो इसके लंबाई में और चौड़ाई में दोनों में डेल्टा एल परिवर्तन हुआ, तो अब इसके क्षेत्रफल में भी परिवर्तन हो जाएगा। ये जो नया क्षेत्रफल बना है हमें प्राप्त हो रहा है, मान लीजिए हम इसे A plus delta L A लिखते हैं, तो ये हो जाएगा L plus delta L का स्क्वायर, क्योंकि इसकी अब भुजाओं की लंबाई L plus delta L हो गई और सूत्र अनुसार हम L plus delta L square लिखेंगे। अब इसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई, इसके लिए हम इसके अंतिम क्षेत्रफल में से आरंभिक क्षेत्रफल को घटा देते हैं। तो चलिए इसे घटाते हैं।
क्षेत्रफल में वृद्धि डेल्टा ए बराबर होगा अंतिम क्षेत्रफल माइनस प्रारंभिक क्षेत्रफल। अंतिम क्षेत्रफल जैसे कि हम सूत्र देख रहे हैं L plus delta L का होल स्क्वायर और प्रारंभिक क्षेत्रफल है एल स्क्वायर, इसे माइनस कर देते हैं। अब यहाँ पर हम सूत्र लगाएँगे a plus B whole square का और इसके अनुसार होता है A square plus B square plus two A B. तो हम लिखेंगे L square plus delta L का square plus two L delta L minus L square. यहाँ से L square L square cancel हो जाएगा तो डेल्टा ए बराबर होगा delta L square plus two L dot delta L. इस समीकरण में डेल्टा एल अत्यंत ही छोटी राशि है और जब छोटी राशि का वर्ग करेंगे तो उसका मान और कम हो जाएगा, इसलिए इस राशि को हम नगण्य मान लेते हैं। तो डेल्टा एल स्क्वायर पद को हम नगण्य मानकर अगले स्टेप में नहीं लिखेंगे। तो क्षेत्रफल में वृद्धि डेल्टा ए बराबर होगी two L dot delta L. अब क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का सूत्र होता है बीटा बराबर delta A upon A into delta T और डेल्टा ए का मान रखने पर हमें मिलेगा बीटा बराबर two L delta L upon A dot delta T और बीटा बराबर होगा two L dot delta L upon L square delta T. A square का मान एल स्क्वायर है, जैसे कि हमने पहले ही देखा था। प्रारंभिक क्षेत्रफल ये लंबाई इंटू चौड़ाई का गुणनफल होता है और चूंकि यह एक वर्ग के रूप में था तो लंबाई इंटू चौड़ाई यानी कि एल इंटू एल हमने लिया था, इसलिए ए बराबर एल स्क्वायर था, तो यही मान हमने इस समीकरण में रख दिया है। तो बीटा बराबर होगा two delta L upon L dot delta T. हमने इस इक्वेशन को सरल किया है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से एक एक एल के मान को कैंसिल करने पर हमें यह इक्वेशन प्राप्त हुआ। और हम ये जानते हैं कि अल्फा बराबर delta L upon L into delta T है, तो यहाँ इस समीकरण में अल्फा मान रखने पर हमें मिलेगा बीटा बराबर टू अल्फा, यानी कि क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बराबर टू इंटू रेखीय प्रसार गुणांक।
और इस प्रकार हम कह सकते हैं किसी ठोस का क्षेत्रीय प्रसार गुणांक उसके रेखीय प्रसार गुणांक का दुगना होता है।